तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu grammar पढ़ने वाले हैं, जो कि ये Urdu grammar का टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मतलब अभी तक आप लोग जो भी पढ़े वो तो इम्पॉर्टेंट था ही, लेकिन आज के इस वीडियो में आप लोग Urdu grammar के जिस भी टॉपिक को पढ़ने वाले हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। समझिए कि ये Urdu grammar का बेस है, अगर ये नहीं जाने तो कुछ भी नहीं जाने, ठीक है। तो बिना स्किप किए अंत तक वीडियो को देखिएगा और हर एक एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा, ठीक है। और हाँ, एक बात ध्यान से सुनिए, अभी जो एग्ज़ाम हुआ फरवरी में, मतलब टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के पॉइंट ऑफ व्यू से ये Urdu qawaid पढ़ा रही हूँ ना, तो टेंथ और ट्वेल्थ क्लास की ही बात कर रही हूँ मैं। तो जो फरवरी में एग्ज़ाम हुआ था तो क्वेश्चन Urdu qawaid से पूछा था कि हुरूफ़ तहज्जी की तादाद कितनी है, जो कि मैं आप लोगों को इसके पहले वाले वीडियो में ऑलरेडी पढ़ा भी चुकी हूँ, बताई थी कि हुरूफ़ तहज्जी की तादाद बावन है। तो जब क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि हुरूफ़ तहज्जी की तादाद कितनी है, तो ये भी पूछ सकता है क्वेश्चन कि Urdu qawaid को कितने हिस्सों में बांटा गया है, ilm e sarf को कितने हिस्सों में बांटा गया है, ठीक है। तो कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन Urdu qawaid से उठा सकता है। अब तो आप लोगों के एग्जाम में और भी डीपली जाकर खखोर कर क्वेश्चन पूछ रहा है, और इसीलिए वो सभी टॉपिक पढ़ा रही हूँ जो टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए इंपॉर्टेंट है। तो याद रखिएगा ये टॉपिक जो है ना अत्यंत आवश्यक है आप लोगों के लिए पढ़ना, ठीक है। तो चलिए समझते हैं। Urdu qawaid को याद रखिएगा पांच हिस्सों में डिवाइड किया गया है। Urdu qawaid को कितने हिस्सों में बांटा गया है, कितने खंडों में बांटा गया है, तो याद रखिएगा पांच। अगर क्वेश्चन पूछे कि Urdu qawaid को कितने हिस्सों में बांटा गया है, जिस भी ऑप्शन में आप लोग को पांच दिखाई दे तुरंत टिक कर देना है, ढाई से टिक करना है, ठीक है। तो Urdu qawaid को पांच हिस्सों में बांटा गया है। पहला हिस्सा को कहते हैं हम लोग ilm e hijja, दूसरे हिस्से को कहते हैं हम लोग ilm e sarf, तीसरे हिस्से को कहते हैं हम लोग ilm e nahv, और चौथे हिस्से को कहते हैं हम लोग ilm e byan, और लास्ट जो पांचवा हिस्सा है इसको कहते हैं हम लोग ilm e urooz। तो ये पांच हिस्से हैं, ठीक है। अब समझिए कि इन पांचों हिस्से में आप लोगों को क्या-क्या पढ़ना होता है। तो ilm e hijja समझिए किसे कहते हैं। ilm e hijja वह हिस्सा है जिसमें हम सिर्फ हुरूफ़ के बारे में पढ़ते हैं। Urdu qawaid का पहला वीडियो, पहला क्लास तो आप लोगों को याद ही होगा, उसमें मैं आप लोगों को बताई थी harf, लफ्ज़ और जुमला। तो जो harf है ना, अलिफ़ क्या है, एक harf है, बे एक harf है, पे एक harf है। तो अलिफ़ से लेकर बड़ी ए तक जितने भी harf है उन सभी harf के बारे में पढ़ना, उन हुरूफ़ के ऊपर कैसे हरकत और सकनात लगाया जाता है, मतलब कैसे ज़बर ज़ेर पेश वगैरह लगाया जाता है, कौन से हुरूफ़ को हम क्या कहते हैं। तो हुरूफ़ के बारे में पढ़ना क्या कहलाता है, ilm e hijja कहलाता है। मतलब ilm e hijja के अंतर्गत, इस हिस्सा के अंतर्गत हम लोग क्या पढ़ते हैं, सिर्फ और सिर्फ हुरूफ़ के बारे में पढ़ते हैं, सिर्फ और सिर्फ हम लोग लेटर के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अब बात आती है ilm e sarf की। तो जो harf से लफ्ज़ बनता है, जैसे कि आम, तो अलिफ के ऊपर मद है आ और मीम से आम, दो harf से मिलकर एक लफ्ज़ बन गया आम। तो लफ्ज़ों की कैसे बनावट होती है, कैसे लफ्ज़ों को बनाया जाता है, कौन सा lafz kya hai, लफ्ज़ को, लफ्ज़ों के बारे में जब आप लोग पढ़ेंगे ना तो वो कहलाता है इल्म सर्फ़। मतलब ilm e hijja के अंतर्गत सिर्फ आप लोग हरूफ के बारे में, लेटर के बारे में पढ़ेंगे, और इल्म सर्फ़ के अंतर्गत आप हरूफ से बने लफ्ज़ के बारे में पढ़ेंगे। कौन सा लफ्ज़ वाहिद है, कौन सा लफ्ज़ जमा है, कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है, कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है, कौन सा लफ्ज़ मुतरादिफ़ है, कौन सा लफ्ज़ ज़िद है, कौन सा लफ्ज़ मुतशाबिहुस सौत है, ठीक है। और लफ्ज़ों के बारे में पूरी जानकारी हम लोग इल्म सर्फ़ के अंतर्गत लेते हैं। तो इल्म सर्फ़ कौन सा हिस्सा हो गया, जिसमें हम लोग अल्फाज की बनावट से बहस करते हैं, मतलब सिर्फ हम लोग इसमें लफ्ज़ के बारे में पढ़ेंगे, ठीक। उसके बाद आता है ilm e nahv, यानी कि जो लफ्ज़ लफ्ज़ से मिलकर जुमले बनते हैं, जैसा कि मैं बताई थी कि harf से मिलकर लफ्ज़ बनता है और लफ्ज़ से मिलकर जुमला बनता है। जैसे कि मैं आम खा रही हूँ, इसमें कितने लफ्ज़ हैं, मैं आम खा रही हूँ, पांच लफ्ज़ से मिलकर एक जुमला बन गया, मैं आम खा रही हूँ, ठीक है। तो जुमलों की बनावट कैसे की जाती है, ये हम लोग ilm e nahv के अंतर्गत पढ़ते हैं, ठीक है ना। कैसे जुमलों को बनाया जाता है, जुमलों की बनावट से बहस करते हैं हम लोग ilm e nahv के अंदर, ठीक है। अब बात आती है ilm e byan की। ये तो तीन समझ में आ गया कि ilm e hijja के अंतर्गत हम लोग सिर्फ हरूफ के बारे में पढ़ेंगे, इल्म सर्फ़ के अंदर सिर्फ लफ्ज़ के बारे में पढ़ेंगे, ilm e nahv के अंतर्गत सिर्फ जुमला के बारे में पढ़ेंगे जो कि लफ्ज़ से बनते हैं। अब बात आती है ilm e byan, इस मतलब ये क्या है, इसमें हम लोग क्या पढ़ते हैं। तो इस वाले हिस्से में ilm e byan के अंतर्गत हम लोग लफ्ज़ और जुमलों के लफ्ज़ी मानी से बहस करते हैं, मतलब इसमें लफ्ज़ और जुमला दोनों को पढ़ते हैं, क्योंकि हम लोग लफ्ज़ भी बोलते हैं, जुमला भी बोलते हैं। तो इंसान जब बोलता है ना, लफ्ज़ बोले या फिर जुमला बोले, तो उसका ज़ाहिरन कुछ और होता है, बातन कुछ और ही होता है, बोलता कुछ और है, उसका अर्थ ही कुछ और होता है। तो लफ्ज़ों और जुमलों के लफ्ज़ी मानी से बहस होती है ilm e byan के अंतर्गत, मतलब इसमें दोनों हम पढ़ते हैं, ठीक है। अब बात आती है लास्ट हिस्सा, पांचवा, ilm e urooz। इसमें याद रखिएगा शायरी, सिर्फ शायरी, शायरी के उसूल, अरकान, वज़न और मौज़ू के बारे में इसमें पढ़ते हैं। ilm e urooz का मतलब आप समझिए कि इस हिस्से के अंतर्गत सिर्फ हम लोग शायरी के बारे में पढ़ते हैं, कैसे मतलब शायरी की क्या अरकान है, क्या उसूल है, वज़न मौज़ू के बारे में हम लोग ilm e urooz के अंतर्गत पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये पांचों हिस्सा I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब सुनिए, टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो कौन से हिस्से से आप लोगों के एग्ज़ाम में ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ। देखिए, टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के पॉइंट ऑफ व्यू से ना तो ilm e hijja से क्वेश्चन पूछा जाता है, ना ही ilm e nahv से पूछा जाता है, ना ही ilm e byan से पूछा जाता है और ना ही ilm e urooz से पूछा जाता है।
ठीक है। हो सकता है कि ilm e urooz से कुछ काज पूछ दे, ठीक है, लेकिन अगर बात करें सबसे ज़्यादा कौन से हिस्से से 10th और 12th class के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो वो हिस्सा का नाम है इल्म सर्फ। क्या नाम है? इल्म सर्फ, याद रखिएगा। यानी कि आप लोगों को इल्म सर्फ को बहुत ही डीपली पढ़ना होगा। और मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, इन पांचों हिस्सों के मुकाबले में जो इल्म सर्फ का जो आप बोल सकते हैं विस्तार है ना, वो बहुत ही ज़्यादा है। मतलब इसमें ढेर सारे टॉपिक को पढ़ना रहता है। ilm e hijja, ilm e nahv, ilm e byan, ilm e urooz के मुकाबले में इल्म सर्फ में आप लोगों को ज़्यादा टॉपिक पढ़ना रहता है। ये थोड़ा लंबा आप बोल सकते हैं हिस्सा है, ठीक है। तो इसी में आप लोगों को पढ़ना है, यानी कि लफ्ज़ के बारे में पढ़ना है, लफ्ज़ों की बनावट, कौन सा lafz kya hai, यही आप लोगों को पढ़ना रहता है इल्म सर्फ में। और यहीं से, इसी हिस्से से आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जाता है और कहीं से भी नहीं, ठीक है। तो चलिए इसी पर बात कर लेते हैं, क्योंकि इल्म सर्फ के ऊपर हम लोग, इल्म सर्फ में हम लोग लफ्ज़ पढ़ते हैं, यानी कि लफ्ज़ों के बारे में पढ़ते हैं, लफ्ज़ों की बनावट के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले समझिए कि lafz kya hai. लफ्ज़ तो मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता भी चुकी हूँ और आप लोग जानते भी होंगे कि harf से मिलकर लफ्ज़ बनता है, जो हम अपनी ज़ुबान से बोलते हैं वो सब क्या है, लफ्ज़ ही है, ठीक है। अब सुनिए, लफ्ज़ को दो खंडों में बांटा गया है। अभी आप लोग समझिए कि इल्म सर्फ पढ़ रहे हैं, अब ilm e hijja आप लोग नहीं पढ़ेंगे, ilm e nahv मैं आप लोग को नहीं पढ़ाऊंगी, ना ही ilm e byan पढ़ाऊंगी और ना ही ilm e urooz पढ़ाऊंगी। अब मैं आप लोग को सिर्फ और सिर्फ इल्म सर्फ पढ़ाऊंगी। अगर आप लोग चाहते हैं कि ilm e hijja भी पढ़ें, इल्म सर्फ भी पढ़े, ilm e nahv भी पढ़े, ilm e byan भी पढ़े, ilm e urooz भी पढ़े, टोटल हिस्सा पढ़ ले, तो फिर आप लोगों को क्या करना होगा, आप लोगों को हमारा एक और चैनल है ज्ञापन एंट्रेंस एकेडमी, वहाँ पर विजिट करना होगा। सर्च कर लीजिए ज्ञापन एंट्रेंस एकेडमी, नहीं तो इसी चैनल के चैनल वाले सेक्शन में आप लोगों को मिल जाएगा, वहाँ पर चले जाइए, उस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। वहाँ पर मैं एकदम स्टार्टिंग से ilm e hijja, इल्म सर्फ, इल्म nahv, ilm e byan, इस तरह करके स्टार्टिंग से पढ़ा रही हूँ Urdu qawaid. अगर आप लोग Urdu qawaid में मास्टरमाइंड होना चाहते हैं तो फिर उस चैनल पर विजिट कीजिए और एकदम स्टार्टिंग से ज़ीरो लेवल से Urdu grammar यानी कि Urdu qawaid को पढ़िए और उर्दू में मास्टरमाइंड आप हो सकते हैं। तो फिलहाल अभी हम लोग यहाँ पर आते हैं। ये तो 10th और 12th class के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ा रही हूँ मैं। तो इल्म सर्फ हम लोग सिर्फ पढ़ेंगे, बाकी जितने भी हिस्से हैं उसको छोड़ते हुए इल्म सर्फ के अंतर्गत हम चलते चले जाएंगे। लफ्ज़, फिर उसमें क्या पढ़ना होता है, लफ्ज़ के अंदर क्या, फिर उसके अंदर क्या क्या, मतलब इसके अंदर गहराई में हम लोग घुसते चले जाएंगे, ठीक है। तो लफ्ज़ को दो हिस्सों में बांटा गया है, एक है lafz e mauzu और दूसरा है lafz e mohmal. लफ्ज़ को कितने हिस्सों में बांटा गया है, लफ्ज़ के कितने प्रकार, कितने टाइप, तो दो टाइप। पहला है lafz e mauzu और दूसरा क्या है, lafz e mohmal. lafz e mauzu किसे कहते हैं? उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं जिसका कुछ ना कुछ मानी हो, कोई ना कोई मतलब हो, उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं lafz e mauzu। जैसे कि मैं बोलती मारकर, कलम, घड़ी, घर, तो फिर इसका कोई ना कोई मतलब है ना। घर से आप लोग को पता चलेगा कोई ना कोई चीज़ है, कलम मतलब इसका अस्तित्व है, इस इस दुनिया में, ठीक है। तो उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं lafz e mauzu, जिसका कोई ना कोई मानी हो। लेकिन lafz e mohmal उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं जिसका कोई मतलब नहीं होता है, कोई मानी नहीं होता है। जैसे कि रोटी तो हो गया मौजू, lafz e mauzu हो गया, क्योंकि रोटी का अर्थ होता है, रोटी का अस्तित्व है, रोटी का मतलब कोई चीज़, ठीक है, कोई सामान। लेकिन अगर रोटी के साथ साथ वो वोटी बोला जाए, रोटी और वो वोटी, रोटी वोटी, रोटी वोटी, तो रोटी तो ठीक है, लेकिन वोटी का मतलब क्या होता है? वोटी का तो मतलब कुछ भी नहीं होता है, यानी कि वोटी का मानी नहीं है। तो वोटी ये जो लफ्ज़ है ना, इसको बोला जाएगा lafz e mohmal, ठीक है। पानी वानी, पानी के साथ हम लोग वानी बोलते हैं, ठीक है, पानी वानी लेते आओ, ठीक है। तो पानी हो गया आप लोग का lafz e mauzu, लेकिन वानी क्या हो गया? वानी का कोई अर्थ है, कोई मतलब है, कोई मानी है? नहीं। तो वानी हो गया आप लोगों का lafz e mohmal, ठीक है। मोहमल का तो यहीं पर एंड हो जाता है, क्योंकि इसके आगे जा ही नहीं सकता, क्योंकि महमल जो, जो मोहमल लफ्ज़ है इसका कोई अर्थ ही नहीं होता। लेकिन जो lafz e mauzu है इसका अर्थ होता है, इसीलिए lafz e mauzu को फिर से दो भागों में बांटा गया है, यानी कि lafz e mauzu के कितने प्रकार, कितने टाइप? दो टाइप। लफ्ज़ के दो टाइप, lafz e mauzu और लफ्ज़ महमल, lafz e mohmal, और फिर lafz e mauzu के भी दो टाइप, कलमा और कलाम। याद रखिएगा, lafz e mauzu के कितने टाइप? दो टाइप। पहला है कलमा और दूसरा है कलाम। कलमा को हम लोग मुफरद भी कहते हैं और कलाम को मुरक्कब भी कहते हैं। समझिए कि kalma kise kahte hai. एक बामानी लफ्ज़ को कहते हैं हम लोग कलमा, मतलब कोई एक लफ्ज़ है उसका कोई मानी है तो उसको बोलेंगे कलमा। जैसे कि कलम, रोटी, पानी, मतलब इससे पता क्या चल रहा है, ये एक लफ्ज़ है। कलम हो गया, पानी हो गया, ठीक है, रोटी हो गया, ये एक लफ्ज़ है, तो ये हो गया कलमा। एक बामानी लफ्ज़ को कहते हैं कलमा। लेकिन कलाम कहते हैं एक से ज़्यादा बामानी लफ्ज़ को, यानी कि एक से ज़्यादा लफ्ज़ हो और उसका कुछ मतलब हो, कुछ मानी हो, उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं कलाम। जैसे कि अक्लमंद। अक्लमंद ये जो लफ्ज़ है इसमें दो लफ्ज़ हैं, एक है अक्ल और दूसरा है मंद। तो दो लफ्ज़ से मिलकर बना ये एक लफ्ज़ है जिसका मानी क्या होता है, बुद्धिमान। तो एक से ज़्यादा बामानी लफ्ज़ है ना, अक्लमंद में एक से ज़्यादा लफ्ज़ है ना, दो लफ्ज़ है, ठीक है ना। तो अक्लमंद क्या हो गया, कलाम हो गया। उसी तरह नेक आदमी, नेक आदमी में क्या है, दो लफ्ज़ है, एक है नेक और दूसरा है आदमी, तो नेक आदमी हो गया कलाम। मुंतज़िर का लड़का या फिर मुंतज़िर के अब्बू या फिर मुंतज़िर की बहन या फिर मुंतज़िर का भाई। तो यहाँ पर क्या पता चल रहा है कि एक से ज़्यादा जो बमानी लफ्ज़ होता है उसी को कहते हैं कलाम, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कलमा एक बामानी लफ्ज़ को और कलाम एक से ज़्यादा बामानी लफ्ज़ को, ठीक। अब फिर से कलमा को तीन भागों में बांटा गया है। कलमा के कितने प्रकार, कितने टाइप, तो तीन टाइप। पहला है ism, दूसरा है fel और तीसरा है harf. अब यहाँ पर आप लोगों को जानना होगा कि ism, fel और harf किसे कहते हैं। याद रखिएगा, एक बमानी लफ्ज़ को कलमा और कलमा को ही तीन भागों में बांटा गया है। कलमा के तीन टाइप होते हैं, पहला है ism, दूसरा है fel और तीसरा है harf. Ism किसे कहते हैं, चलिए यहीं पर मैं आप लोगों को बता देती हूँ। Ism कहते हैं नाउन को, किसी भी चीज़ का नाम नाउन यानी कि ism कहलाता है। आप लोग इंग्लिश में बचपन में याद किए होंगे, the noun is the name of person, place और थिंग। नाउन किसी भी व्यक्ति, स्थान या फिर जानवर के नाम को कहते हैं। तो समझिए कि उसी को नाउन यानी कि संज्ञा को ही उर्दू में क्या कहते हैं, ism कहते हैं। संज्ञा का या फिर नाउन का मतलब क्या, नाम, किसी भी चीज़ का नाम। इसका क्या नाम है, तो मार्कर नाम है, तो मार्कर हो गया ism. मेरा क्या नाम है, मेरा नाम आप लोग जानते ही हैं, तो मेरा नाम हो जाएगा ism. इस चैनल का क्या नाम है, Gyapan Academy, तो Gyapan Academy हो गया ism. तो ism किसी भी चीज़ के नाम को कहते हैं, ये क्लियर हो गया। अब दूसरा जो किस्म है यानी कि दूसरा टाइप वो है fel. Fel किसे कहते हैं, fel कहते हैं वर्ब यानी कि क्रिया को, काम को। Fel को इंग्लिश में क्या कहते हैं, वर्ब, हिंदी में कहते हैं क्रिया, यानी कि किसी भी काम को कहते हैं fel. जैसे कि अभी मैं आप लोग को पढ़ाने का काम कर रही हूँ तो पढ़ाना क्या हो गया, fel हो गया। आप लोग पढ़ने का काम कर रहे हैं तो पढ़ना क्या हो गया, fel हो गया। देखना fel हो गया, खेलना fel हो गया, दौड़ना fel, मतलब किसी भी काम को कहेंगे हम लोग fel. और harf कहते हैं प्रीपोजिशन, ठीक है, क्या कहते हैं, प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन को कहते हैं harf, मतलब कि ये अकेले रहने पर अपना अर्थ नहीं बताते हैं, लेकिन किसी सेंटेंस में जुड़ जाते हैं तो अर्थ जाहिर कर देते हैं, मतलब किसी सेंटेंस का ये अर्थ निकाल देते हैं। जैसे कि आ, हामिद, हामिद मस्जिद में है, में है। तो देखिए अगर मैं अलग से सिर्फ मैं बोलूँ तो मैं का कोई अर्थ नहीं है, सिर्फ मैं बोलूँ, ने बोलूँ, का बोलूँ, की बोलूँ तो कोई अर्थ नहीं है, मैं का कोई अर्थ नहीं है। लेकिन यही मैं जो है ना जाकर इस सेंटेंस में जुड़ गया है कि हामिद मस्जिद में है, तो इसका, इस सेंटेंस का अर्थ समझ में आ रहा है। अगर मैं नहीं रहता, सिर्फ इतना रहता, हामिद, हामिद क्या है, हामिद मस्जिद है, मस्जिद है, तो क्या अर्थ समझ में आता, हामिद मस्जिद है, कुछ अर्थ समझ में आता, कोई मतलब समझ में आता नहीं। लेकिन मस्जिद के बाद में लगा दिया गया है, हामिद मस्जिद में है, तो हाँ इस सेंटेंस का जो है ना मतलब पता चल रहा है, मानी पता चल रहा है, मानी पता चल जा रहा है कि हाँ मस्जिद में कौन है, हामिद है, ठीक है। तो harf उसी तरह के लफ्ज़ को कहते हैं जो अकेले रहने पर अपना अर्थ ना बताए, लेकिन किसी दूसरे सेंटेंस में जुड़कर उस सेंटेंस का अर्थ बता दे, उस सेंटेंस का मतलब निकाल दे, तो उसी को कहते हैं, उस तरह के, उस तरह के लफ्ज़ को क्या कहते हैं, harf कहते हैं। मैं हो गया, ने हो गया, मैंने कहा, ठीक है, या फिर का हो गया, की हो गया, ये सब क्या है, harf है जो कि किसी सेंटेंस में लग जाते हैं। harf नहीं, आप बोल सकते हैं लफ्ज़ है जो कि किसी सेंटेंस में लगकर उस सेंटेंस का अर्थ बता देते हैं, मतलब निकाल देते हैं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं। एक बार फिर से रिवाइज़ कर देती हूँ।
Urdu qawaid को पाँच हिस्सों में बांटा गया है। पहला है ilm e hijja, दूसरा है ilm e sarf, तीसरा है ilm e nahv, चौथा है ilm e byan, पांचवा है ilm e urooz। ilm e hijja के अंतर्गत हुरूफ के बारे में पढ़ते हैं, ilm e sarf के अंतर्गत हम लोग लफ्ज़ के बारे में पढ़ते हैं, ilm e nahv के अंदर जुमलों के बारे में पढ़ते हैं, ilm e byan के अंदर लफ्ज़ों और जुमलों दोनों के बारे में पढ़ते हैं, ilm e urooz के अंतर्गत सिर्फ हम लोग शायरी के बारे में पढ़ते हैं। ठीक है, क्योंकि हम लोगों को टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है ना, तो टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के एग्जाम में ilm e hijja या फिर ilm e nahv, ilm e byan या फिर इल्म इल्म urooz से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, सिर्फ ilm e sarf से पूछा जाता है। तो ilm e sarf के अंतर्गत क्योंकि हम लोग सिर्फ लफ्ज़ के बारे में पढ़ते हैं, तो याद रखिएगा लफ्ज़ को दो भागों में बांटा गया है, मौजू और मोहमल। मौजू किसे कहते हैं? जिसका कोई मानी हो, और मोहमल उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं जिसका कोई मानू मानी नहीं हो। लफ्ज़ जो मौजू है इसको भी दो खंडों में बांटा गया, इसके भी दो टाइप होते हैं, पहला है कलमा, दूसरा है कलाम। कलमा को मुफरद भी कहते हैं और कलाम को मुरक्कब भी कहते हैं। कलमा एक बामानी लफ्ज़ को कहते हैं, कलाम एक से ज़्यादा बामानी लफ्ज़ को कहते हैं। और कलमा को भी तीन हिस्सों में बांटा गया है, पहला है ism, दूसरा है fel और तीसरा है harf। Ism किसी भी नाम को कहते हैं, fel किसी भी काम को कहते हैं, और harf उस तरह के लफ्ज़ होते हैं जो किसी दूसरे सेंटेंस में जुड़कर उस सेंटेंस का अर्थ निकाल देते हैं। तो ये हो गया। I hope आप लोगों को यहाँ तक समझ में आया होगा। अब इसके आगे के टॉपिक को हम लोग अगले वीडियो में समझेंगे, ठीक है। तो कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ लीजिएगा। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई, हर एक एक पॉइंट अगर समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ हर एक एक पॉइंट समझ में आया है, और वीडियो को फटाफट लाइक करें, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें, लेकिन लाइक एक ही बार कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि लाइक एक बार होता है, दो बार करेंगे तो अनलाइक हो जाएगा। तो जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें हज़ारों लाखों बार, लेकिन लाइक एक बार करें। और शेयर इसलिए करें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोग Urdu qawaid को समझ सकें, ठीक है। आप लोग अपना एक अहम योगदान दें विस्तार करने का, ठीक है। तो आप लोग दूसरों के पास भी शेयर करें। चैनल पर अगर आप लोग नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। और हाँ, एक और इम्पॉर्टेंट बात, मैं तो आप लोगों को यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेने का स्क्रीनशॉट लेने का मौका देना भूल ही गई, तो यहाँ पर आप लोग फटाफट ले लीजिए स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। और हाँ, एक और बात बताना ज़रूरी था, लास्ट में थोड़ा सा बता देना चाहती हूँ, क्योंकि अगले वीडियो में नेक्स्ट पार्ट में जो है ना हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को पढ़ेंगे, इसीलिए एक छोटा सा पॉइंट। उर्दू का मतलब होता है, उर्दू का मानी होता है लश्कर। लश्कर कहते हैं सेना की एक इकाई को, आप बोल सकते हैं झुंड को। मतलब उर्दू एक ऐसा ज़ुबान है ना, एक ऐसी भाषा है उर्दू जो कि सभी तरह के भाषाओं, जितने भी भाषा है, जैसे कि हिंदी हो गया, अरबी हो गया, फ़ारसी हो गया, मतलब उन सभी भाषाओं से मिलकर बनी हुई है उर्दू। जिस तरह अलग अलग रंग को मिलाकर एक नया रंग तैयार किया जाता है ना, बिल्कुल उसी तरह अलग अलग भाषा को मिलाकर एक उर्दू भाषा तैयार किया गया है। तो उर्दू का मानी होता है लश्कर, जो कि उर्दू जो है ना तुर्की ज़ुबान का लफ्ज़ है। याद रखना है, क्वेश्चन पूछ सकता है आप लोग के एग्जाम में कि उर्दू किस ज़ुबान का लफ्ज़ है, ऑप्शन में दिया रहेगा तुर्की, या फिर उर्दू का मानी क्या होता है, ऑप्शन में दिया रहेगा लश्कर, उसको टिक कर देना है, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ आप सभी लोगों से मैं विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।